इस वीडियो में हम बात करेंगे किडेल अ ट्रिप टु जू के बारे में ये एक बैटरी ओपरेटेड इंटराक्टिव साउंड बुक है जिससे बचे तिफरेंट आनिमल्स, बूर्द्स, इंसेक्स, आक्वा आनिमल्स के बारे में सीख सकते हैं इसमें दिये गए ड्रॉइंग, कलर्स, और पिक्चर्स के जरिये और दो साल से ऊपर के बच्चे इस बुक का इस्तमाल कर सकते हैं इस बुक को ऑपरेट करने के लिए आपको फ्रंट में त्री में बाटन्स मिलते हैं Anis book के हर पेश में आपको go button मिलता है पेश को activate करने के लिए उसके अलावा इसमें आपको four different modes भी मिलते हैं जिसको specially बच्चों के requirement के हिसाब से बनाया गया है Mode no.1 है word board जिससे बचे different words सीख सकते हैं Cow, cow gives us milk Rabbit, rabbits love carrots Mode no.2 है Spelling's mode जिससे बचे words की spelling सीख सकते हैं Mode no.3 है reading mode जिससे बचे पूरे पेश को एक साथ read कर सकते हैं Let's start reading this page Cow, rabbit, bull And mode no.4 है quiz mode जिससे बचे पिक्चे को प्रेस करके सवाल का जवाब दे सकते हैं Where is dog? Great job! Keep it up dear इस बुक में दिये interactive music बच्चों में self learning को encourage करते हैं इसमें आपको total 16 pages मिलते हैं जिसमें आपको 6 audio pages and 10 non audio interactive pages मिलते हैं आईए अब इन pages के बारे में एक एक करके जान लेते हैं page number 1 है drawing and writing page जिसमें बच्चे बुक के साथ दिये गए pen and eraser का इस्तमाल करके draw and erase कर सकते हैं page number 2 से बच्चे farm and pet animals के बारे में सीख सकते हैं page number 3 एक activity page है जहां पे बच्चे बुल्स को count कर सकते हैं and missing letter को लिख सकते हैं page number 4 से बच्चे wild animals के बारे में सीख सकते हैं lion the lion is the king of the jungle zebra zebras have black and white stripes page number 5 से बच्चे poem पर सकते हैं and matching game खेल सकते हैं page number 6 से बच्चे birds के बारे में सीख सकते हैं crow it is the national bird of Bhutan pigeon pigeons eat seeds fruits and greens page number 7 पर बच्चे story पर सकते हैं and page number 8 से बच्चे animal young ones के बारे में सीख सकते हैं kitten, kitten is the young one of cat My calf, calf is the young one of cow page number 9 पर बच्चे poem पर सकते हैं and page number 10 पर बच्चे aıkwa animals के बारे में सीख सकते हैं fish fish swims in water वेल, ग्लू वेल is the largest animal in the world पेज नेंबर 11 एक activity पेज है जहां पे बच्चे सिंविलर इंसेक्ट को सिर्कल कर सकते हैं और इंसेक्ट को कनेंक्ट कर सकते हैं पेज नेंबर 12 पे बच्चे इंसेक्ष के बारे में सीख सकते हैं Butterflies eat nectar from flowers. Bee. A bee gives us honey. Page number 13 पे बच्चे कलर कर सकते हैं and page number 14 पे बच्चे number puzzle game खेल सकते हैं. Page number 15 पे बच्चे image match कर सकते हैं and correct number लिख सकते हैं and page number 16 पे बच्चे sneak and ladder game खेल सकते हैं. Interactive pages के अलावा इसमें आपको musical rhymes भी मिलते हैं. Gidail, a trip to zoo का इस्तमाल करके बच्चे अपने knowledge को enhance कर सकते हैं and अपने learning time को और भी ज्यादा fun and enjoyable बना सकते हैं.